क्लॉट डाइपरिंग करते हुए मुझे लगभग एक साल से उपर हो गया है तो आज मैं आपको दिखाऊंगी सूपर बॉटम्स का उनो और बेसिक में क्या डिफरेंस है यह वाला जो है बेसिक डाइपर है और मैं पहले ही चाइनीज डाइपर यूज करती थी जो लोकल धाइसो तीन सो वाले होते लेकिन वो मुझे बहुत बेकाल लगते थे और मैंने क्लॉट डाइपरिंग करना छोड़ दिया था फिर मैंने सूपर पॉटम्स यूज किया और मुझे काफी अच्छा लगा एक तो बेबी के लिए भी काफी अच्छा होता है यह गर्मियों में रैश्टिस की प्रॉब्लम नहीं होती है काफी कमफरटीबल और एकदम सेफ फील करते हैं तो बेबी भी एकदम कॉटन में कमफरटीबल रहता है प्लास्टिक काफी हामफुल होता है तो इसमें पहला तो डिफरेंस है स्नैप का अब स्नैप से एज़ेस्ट कर सकते हो और उनो में साइज एज़ेस्ट करने के लिए कुछ भी नहीं है उनो का ये मैजिक ट्राइफील पैड है जो बहुत ही पतला है वैसे तो दोनो डाइपोस के जो इंसर्ट है वो काफी पतले है और बहुत जल्दी सूप जाते है लेकिन उनो आप ओवरनाइट के लिए यूज़ कर सकते हो लगबग 12 घंटे के लिए और बेसिक आपका 3-4 घंटे आराम से चल जाए